नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सांसद के मानसून के दौरान कृषि बिल के खिलाफ किसानों का जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन। सांसद के मानसून सत्र के दौरान किसानों का कृषि बिल के खिलाफ प्रदर्शन दिल्ली के जंतर मंतर पर जारी रहेगा। बता दें, इस संबंध में भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने कहा कि सिंघु बॉर्डर से हमारे 200 लोग चार पाँच बसों पर सवार होकर जंतर मंतर जाएंगे और सांसद के मानसून सत्र तक वहां कृषि कानूनों को वापस लेने के लिए अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखेंगे। बता दें, किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि जिन जिन इलाकों में हमारे साथी विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं वे वहां से सिंघु बॉर्डर पर जमा होंगे और फिर जंतर मंतर जाकर अपना प्रदर्शन जारी रखेंगे। मौसम विभाग ने झारखंड में हाई अलर्ट जारी किया है। बता दें, राज्य के सभी जिलों में अगले 48 घंटे तक गर्जन के साथ मूसलाधार बारिश की संभावना जताई है। बुधवार को राजधानी रांची में दोपहर बाद बारिश शुरू हो गई है। बता दें, आसमान में बादल छाए हुए हैं। वहीं राज्य में आगामी 27 जुलाई 2021 तक मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। नियुक्ति वर्ष घोषित कर नौकरियां देना भूल गई हेमंत सरकार, raghuvar Das. झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री raghuvar Das ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को घेरा है। पत्र लिखकर उन्होंने कहा कि वर्ष 2021 को नियुक्ति वर्ष घोषित कर सरकार बेरोजगारों को रोजगार देना भूल गई है। अभी तक हेमंत सरकार नई नियमावली नहीं बना पाई है। एक माह में नियमावली में सुधार का दावा भी अब पूरा होता नहीं दिख रहा है। पूर्व सीएम raghuvar Das ने कहा कि इसी प्रकार पंचायत सचिव, सहायक पुलिस, पारा शिक्षक आदि हर कोई आंदोलन करने को मजबूर हैं। पारा शिक्षकों के मामले में तो नियमावली, वेतनमान, कल्याण कोष के गठन समेत अन्य चीजों का उनकी सरकार ने ड्राफ्ट तैयार कर लिया था। अब केवल जरूरत है उसे कैबिनेट में लाकर पारित करने की। झारखंड में मैट्रिक इंटर की प्रायोगिक परीक्षा 26 जुलाई तक। मैट्रिक इंटर की प्रायोगिक परीक्षा लेने की अनुमति सरकार ने दे दी है। इसे लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को पत्र भेजा था। जैक ने परीक्षा को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। बता दें, वैसे परीक्षार्थी जिनकी प्रायोगिक परीक्षा नहीं हो पाई थी उनकी परीक्षा 26 जुलाई तक लेने के लिए कहा गया है। स्कूल कॉलेज 23 से 26 जुलाई तक प्रायोगिक परीक्षा का अंक ऑनलाइन जैक की वेबसाइट jac dot jharkhand dot G O V dot in पर अपलोड कर सकेंगे। इस संबंध में दिशा निर्देश जैक की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आजीविका फार्म फ्रेश के जरिए ताज़ी सब्जियों की होम डिलीवरी। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन अंतर्गत रांची में संचालित आजीविका फार्म फ्रेश के जरिए ताज़ी सब्जियों की होम डिलीवरी सर्विस की झारखंड ग्रामीण विकास सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने सराहना की है। साथ ही इसे अन्य जिलों में शुरू करने एवं पलाश उत्पादों को भी उसमें जोड़ने का निर्देश दिया है। इसके अलावा राज्य में जैविक खेती को बड़े स्तर पर बढ़ाने की जरूरत पर भी बल दिया है।
विकास के पैमाने पर झारखंड सत्ताईसवें नंबर पर। विकास के लिए निर्धारित पैमाने पर झारखंड सत्ताईसवें नंबर और बिहार अट्ठाईसवें नंबर पर है। बता दें, वर्ष 2020 में एसडीजी के 16 बिंदुओं पर सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में किए गए कार्यों के आधार पर नीति आयोग ने परिणाम निकाला है। बता दें, झारखंड में छत्तीस पॉइंट दो ज़ीरो प्रतिशत बच्चे ठिगनापन के शिकार हैं, जबकि बयालीस प्रतिशत बच्चे का वजन कम है। वहीं बासठ प्रतिशत गर्भवती महिलाएँ एनीमिया के शिकार हैं, लेकिन सौ प्रतिशत परिवारों के पास बैंक खाता है। आवासीय विद्यालयों में पढ़ेंगे कोरोना से अनाथ हुए बच्चे। कोरोना से जिन बच्चों के माता पिता का निधन हुआ है, ऐसे बच्चों का नामांकन समग्र शिक्षा अभियान के तहत संचालित आवासीय विद्यालयों में कराने को कहा गया है। झारखंड शिक्षा परियोजना निदेशक डॉक्टर शैलेश चौरसिया ने इस संबंध में सभी जिलों के डीईओ और डीएससी को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि वैसे बच्चे जिनके माता पिता या दोनों में से एक का निधन हो गया है, उनके पठन पाठन को लेकर भारत सरकार की ओर से दिशा निर्देश दिया गया है। कहा गया है कि कक्षा छः से बारह वर्ष की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक, बीपीएल, पिछड़ा वर्ग की छात्राओं का नामांकन कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में कराया जाए। शिक्षा व्यवस्था के प्रति राज्य सरकार उदासीन, अभिभावक संघ। झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने कहा है कि सूबे के अड़तालीस सौ छियानवे स्कूलों में तीस से भी कम छात्र का होना शिक्षा व्यवस्था के प्रति राज्य सरकार की उदासीनता का परिचायक है। बता दें, हिंदुस्तान में छपी रिपोर्ट का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि इससे शिक्षा में सुधार के सरकारी दावों की पोल खुल गई है। उन्होंने कहा कि जब से हेमंत सरकार बनी है, तब से राज्य की शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने की दिशा में कोई कारगर कदम नहीं उठाया गया। उन्होंने कहा कि अड़तालीस सौ छियानवे स्कूलों में तीस से कम छात्रों का रहना सरकार की शिक्षा प्रणाली पर सवालिया निशान खड़े करता है। नहीं लगेगा श्रावणी मेला, सुबह शाम ऑनलाइन दर्शन। कोरोना संक्रमण के कारण इस साल श्रावणी मेला नहीं होगा। उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने तीर्थ पुरोहितों संग बैठक में कहा कि देवतुल्य श्रद्धालुओं व बाबा बैद्यनाथ के भक्तों को ऑनलाइन पूजा की जगह ऑनलाइन दर्शन की व्यवस्था की जाएगी। वर्तमान में कोरोना संक्रमण के रोकथाम और श्रद्धालुओं की स्वास्थ्य सुरक्षा को देखते हुए श्रावणी मेला के आयोजन को इस वर्ष स्थगित रखा गया है। झारखंड में छियालीस नए केस मिले हैं, जो रांची से दस, पूर्वी सिंहभूम चार, हजारीबाग दो, बोकारो नौ, धनबाद पाँच, पश्चिमी सिंहभूम तीन, कोडरमा एक, देवघर तीन, गुमला दो, खूंटी दो, सिमडेगा दो, गोड्डा दो, साहिबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में इक्यावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ बाईस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ पंद्रह है। भारत में इकतालीस हज़ार छः सौ तिरासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख तीन हज़ार छः सौ पाँच है।
जमशेदपुर में कोरोना नहीं हुआ, फिर भी ब्लैक फंगस ने किया हमला। देश में अभी तक जितने भी ब्लैक फंगस के मामले सामने आए हैं, सभी मरीजों को पहले कोरोना हुआ था। कोरोना के दौरान अत्यधिक ऑक्सीजन और स्टेरॉइड को ब्लैक फंगस का कारण बताया गया था। अब जमशेदपुर में ब्लैक फंगस का अजीब मामला सामने आया है। बता दें, जिस व्यक्ति में ब्लैक फंगस की पुष्टि हुई है उसे कभी कोरोना नहीं हुआ था, वह कभी किसी अस्पताल में भी भर्ती नहीं हुआ था। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी ईद उल अजहा की मुबारकबाद। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड वासियों को ईद उल अजहा की मुबारकबाद और शुभकामनाएँ दी है। राज्यपाल ने कहा कि यह पर्व त्याग एवं बलिदान की प्रेरणा देता है और प्रेम, एकता एवं आपसी भाईचारों की भावना को प्रगाढ़ करने का संदेश देता है। उन्होंने सभी के खुशहाली एवं सुखमय जीवन की कामना की है। ऑक्सीजन की कमी से हुई मौत के लिए केंद्र सरकार जिम्मेदार, बन्ना गुप्ता। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन की कमी से इसलिए मौत हुई क्योंकि सरकार ने ऑक्सीजन निर्यात 700 प्रतिशत तक बढ़ा दिया था। सरकार ने ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने वाले ट्रैक्टरों की व्यवस्था नहीं की। इसके अलावा अस्पतालों में ऑक्सीजन प्लांट लगाने में कोई सक्रियता भी नहीं दिखाई। स्वास्थ्य राज्य मंत्री भारती प्रवीण पवार ने कहा है कि कोविड महामारी की दूसरी लहर के दौरान किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से ऑक्सीजन के अभाव में किसी भी मरीज की मौत की खबर नहीं मिली है। यह एक गैर जिम्मेदाराना बयान है जिसकी जितनी निंदा की जाए कम है। गुमला में स्मार्ट क्लास पर चोरों की नज़र। छात्रों की अच्छी शिक्षा और सुविधा बहाल करने के लिए जिला प्रशासन द्वारा चुनिंदा विद्यालयों में स्मार्ट क्लास का निर्माण किया गया है, लेकिन इन स्मार्ट क्लास पर चोरों की कुदृष्टि पड़ गई है। बता दें, लॉकडाउन में विद्यालय बंद है, ऐसे में कक्षाएँ स्थगित है, इसका चोर लाभ उठा रहे हैं। मौका पाकर विद्यालय के स्मार्ट क्लास में सेंधमारी कर कीमती उपकरणों की चोरी कर ले रहे हैं। बता दें, गुमला जिले के 20 उच्च विद्यालयों में निजी विद्यालयों की तरह स्मार्ट क्लास का निर्माण साढ़े चौदह लाख रुपए की लागत से किया गया है। फरवरी से लेकर अब तक जिले के पाँच विद्यालयों में चोरी की घटना घट चुकी है। उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के एरिया कमांडर समेत दो उग्रवादी गिरफ्तार। एसडीपीओ राजेश कुजूर के नेतृत्व में महुआ टांड़ थाना पुलिस ने बुधवार को अहले सुबह ऑक्सी जंगल से छापामारी कर प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के एरिया कमांडर समेत दो सक्रिय सदस्यों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पलामू में रिमांड होम से तीन नाबालिग फरार। पलामू जिला मुख्यालय में मेदिनीनगर स्थित रिमांड होम से तीन नाबालिग फरार हो गए हैं। यह तीनों नाबालिग हत्या व दुष्कर्म जैसे कई मामलों के आरोपित बताए जाते हैं। जानकारी के अनुसार तीनों रिमांड होम की छत से चढ़ कर भागे हैं। बुधवार की सुबह गिनती के दौरान यह पता चला है कि तीनों नाबालिग फरार हैं।
कोरोना में अनाथ हुए बच्चों को गोद लेगा आरपीएफ। कोरोना काल में बहुत सारे परिवार के सामने गंभीर विपदा आई है। बता दें, कई परिवारों में कमाने वाले और घर चलाने वाले सदस्य ही कोरोना की भेंट चढ़ गए हैं। ऐसे भी परिवार हैं जहां सिर्फ बच्चे रह गए हैं। बहुतों के सामने दो वक्त की रोटी का भी संकट है। ऐसे में उनका भविष्य अंधकार में दिख रहा है, मगर इस चिंता से सरकार खुद ही चिंतित है और उनके लिए योजना पर काम भी चल रहा है। बता दें, आरपीएफ ने भी अपनी संवेदना रखते हुए इस तरह के लावारिस और आर्थिक रूप से टूट चुके परिवार के बच्चों को गोद लेने का निर्णय लिया है। गोद लेने का तात्पर्य इंटर तक उनके रहने, खाने और शिक्षा की मुफ्त व्यवस्था करना है। स्कूल खोलने पर सरकार विचार करे। Private school and children welfare association के प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने कहा कि करीब 16 महीने से बंद स्कूलों को फिर से खोलने पर विचार करने का अब सही वक्त आ गया है। सरकार को कोरोना संक्रमण से बचाव को ध्यान में रखते हुए आवश्यक निर्णय जल्द लेना चाहिए। आलोक दुबे ने कहा कि पासवा का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलकर स्कूल खोलने पर विचार के लिए निवेदन करेगा। फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग। सिविल कोर्ट के कुछ अधिवक्ता सख्ती के साथ खुली अदालत में मुकदमों की सुनवाई की मांग कर रहे हैं। कोरोना को ध्यान में रखते हुए वर्तमान में वर्चुअल मोड पर अति महत्वपूर्ण मामलों की सुनवाई हो पा रही है। अधिवक्ताओं का एक दल का कहना है कि कोरोना के मामले में कमी आई है, स्थिति नियंत्रण में है। इसको देखते हुए कोरोना गाइडलाइन के आदेश का अनुपालन के साथ अब फिजिकल कोर्ट शुरू किया जाना चाहिए। झारखंड में संगठन की मजबूती से तय होगा कुर्सी का खेल। झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार के पहले इम्तिहान की घड़ी सामने आ गई है। यह इम्तिहान सत्ताधारी दलों के बीच बेहतर तालमेल की हकीकत को बयां करेगा। बता दें, बीस सूत्री से लेकर निगरानी समिति व बोर्ड निगम से लेकर आयोग की कुर्सी को लेकर राजनीतिक तेज हो गई है। जिला और प्रखंड स्तर पर संगठन की मजबूती और कमजोरी के आधार पर कुर्सी का खेल शुरू होने जा रहा है। बिना संकोच किए लोग अपनी समस्याओं को रखे मंत्री उरांव। झारखंड सरकार के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री और लोहरदगा विधायक डॉक्टर रामेश्वर उरांव बुधवार को जिले के भंडरा प्रखंड क्षेत्र के गांव-गांव का दौरा कर ग्रामीणों से मुलाकात कर उनकी समस्याएं सुनी। इस दौरान मंत्री ने लोहरदगा जिले के भंडरा प्रखंड अंतर्गत जमगाई, भीठा, मकुंदा गांव पहुंचकर बारी बारी से ग्रामीण से मुलाकात की। साथ ही विधायक मद से निर्मित पीसीसी सड़क का मंत्री ने उद्घाटन भी किया। मंत्री ने ग्रामीणों की समस्याओं को गंभीरता से सुना और उसे सूचीबद्ध करने का निर्देश दिया।
पीएम आवास के लिए लाभुकों की फिर से जियो टैगिंग। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए लाभुकों की फिर से जियो टैगिंग होगी। बता दें, वेब लिंक के माध्यम से तकनीकी या अन्य कारणों से जियो टैग नहीं होने वाले परिवारों की सूची तैयार होगी और सभी को लाभुकों की प्रतीक्षा सूची में शामिल किया जाएगा। इसके लिए ग्रामीण विकास के अपर सचिव राम कुमार सिन्हा ने डीसी और डीडीसी को आदेश जारी किया है। जानकारी के मुताबिक आवास प्लस में राज्य भर में तेरह लाख इक्कीस हज़ार चार सौ चौवालीस परिवार का निबंधन कराया गया था, लेकिन तकनीकी कारण से दो लाख तीन हज़ार चार परिवारों के नाम सूची से हटा दिए गए थे। पलामू टाइगर रिजर्व में हाथी के बच्चे को तस्करों ने मारा। पलामू टाइगर रिजर्व के कुटकू भजना वन क्षेत्र में चार वर्षीय हाथी के बच्चे का शव मिला है। बता दें, शव पर मिले जख्म के निशाने से हाथी की गोली मारकर हत्या किए जाने की आशंका लग रही है। शव से निकल रहे दुर्गंध से अनुमान लगाया जा रहा है कि दो दिन पहले ही हाथी की मौत हुई है। शव को देखने पर पाया गया कि हाथी के बच्चे के दांत निकाल लिए गए हैं। रांची और खूंटी के दो सौ अंठावन शिक्षकों से होगी करोड़ों रुपए की वसूली। रांची और खूंटी जिले के दो सौ अंठावन शिक्षकों से करोड़ों रुपए की वसूली की जाएगी। इन शिक्षकों को पिछले कुछ वर्षों में अनियमित रूप से लाभ प्रदान किया गया है। इसका खुलासा एजी की ऑडिट रिपोर्ट में हुआ। बता दें, कई रिमाइंडर भेजने के बावजूद अब तक राशि की वसूली नहीं की जा सकी है। अब स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने कड़ाई से इसका पालन करते हुए अविलंब वसूली का निर्देश दिया है। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कांग्रेस सहित यूपीए गठबंधन पर कड़ा प्रहार करते हुए कहा कि संसद के मानसून सत्र के ठीक पहले फोन टैपिंग से संबंधित पेगासस की फर्जी कहानी सदन को बाधित करने और देश को गुमराह करने की साजिश है। कांग्रेस पार्टी राजनीतिक स्वार्थ सिद्धि के लिए तथ्यहीन और निराधार आरोप लगा रही है। कांग्रेस का यह पुराना चरित्र है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.